जिंदा दिल लोगों में ज़िंदगी जीने के लिए जोश की कमी नहीं है। वहीं कुछ लोग अपनी life की हर एक्टिविटी का रिमोट दूसरों के ही हाथ में रखते हैं ताकि वो जब चाहे उन्हें हंसा सकें, रुला सकें और जब चाहे criticize करके डीमोटिवेट कर सकें। ये सच है कि क्रिटिसिज्म भी हमारी life का एक पार्ट है, पर इसका मतलब ये तो नहीं कि अगर लोग हमारी आलोचना करते हैं तो वाकई हम गलत कर रहे हैं। ये उनका पॉइंट ऑफ व्यू भी तो हो सकता है और हर बार उनका पॉइंट ऑफ व्यू सही हो ये ज़रूरी तो नहीं। life हमें रोज़ एक नया लेसन सिखाती है। सीखने वाले सीखते हैं और life में नए एक्सपेरिमेंट्स करते हैं, और जिनमें कॉन्फिडेंस की कमी है वो डर में जीते हैं। डर कि लोग क्या कहेंगे, डर कि मैं कर पाऊँगी या नहीं, डर कहीं वो नाराज़ ना हो जाएं, और ना जाने कितनी तरह के डर। ज़िंदगी जीनी है तो सबसे पहले डर को भगाओ। मेरी ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है, मैं बहुत खुश हूँ। लोग ये कहने से भी डरते हैं क्योंकि सोचते हैं कि कहीं किसी की नज़र ना लग जाए, लेकिन मेरे जैसे जो जानते ही नहीं कि नज़र का लगना क्या होता है, उनके लिए ये कहना बहुत ईजी है। इतना खेलो कि लगे बचपन वापस आ गया, इतना हंसो कि पेट में दर्द हो जाए। हो सकता है आपको देखे आलोचना करने वाला भी मोटिवेट हो जाए। इतने सारे काम झट से फुल एनर्जी के साथ कर जाती हूँ क्योंकि मन में कोई डर नहीं। काम घर का हो या बाहर का, जब किसी डर से होगा तो कभी प्रोडक्टिव नहीं होगा।
मन में कोई डर तो नहीं, पर मेरी life में कोई प्रॉब्लम नहीं, ये मैं नहीं कह सकती, क्योंकि दुनिया में ऐसा एक भी इंसान नहीं हुआ जो बिना प्रॉब्लम्स के ज़िंदगी जी के चला गया हो। अगर अपनी किसी एक मिस्टेक की वजह से आप किसी प्रॉब्लम में आ गए तो लोग आपकी आलोचना करने का एक भी मौका जाने नहीं देंगे। लेकिन अगर आप सब तरह की नेगेटिविटी को ओवरकम कर गए तो प्रॉब्लम्स का सलूशन भी मिल जाएगा। प्रॉब्लम कितनी बड़ी भी क्यों ना हो, उसकी वजह से बुरे से बुरा क्या हो सकता है अगर पहले ही सोच लें और उसे फेस करने के लिए भी रेडी रहें तो शायद वो उतनी बड़ी ना लगे। लेकिन क्रिटिसिज्म की वजह से अगर खुद को डीमोटिवेट किया तो कॉन्फिडेंस लेवल ज़ीरो हो जाएगा। So focus on your goals without caring criticism. But criticism हमेशा बुरा हो ये ज़रूरी नहीं। कई बार लोग इस तरह से criticize करते हैं कि हमें कुछ सिखा जाते हैं। So you should know the difference between good and bad criticism. The most important thing for living your life in your own way is to respect yourself. कोई करे ना करे, हमेशा खुद को अप्रिशिएट करो। खुद को दूसरों से कम समझने वाले लोग आधी ज़िंदगी रो के ही गुजार देते हैं, क्योंकि वो हर चीज़ दूसरों से ही एक्सपेक्ट करते हैं। Motivate yourself by saying I am so beautiful. I respect myself and yes I love myself. इसीलिए मैं खुद की केयर सबसे पहले करती हूँ। कहते हैं कि अगर आप और आपकी फैमिली किसी ऐसी जगह फंस जाएं जहां ऑक्सीजन ना हो और जान निकलने ही वाली हो, अचानक ऑक्सीजन मास्क मिल जाए तो सबसे पहले वो मास्क आप खुद के चेहरे पे लगाएंगे, क्योंकि अगर खुद बचोगे तो ही दूसरों को बचा पाओगे। इसीलिए मैं अपनी केयर पहले करती हूँ, क्योंकि खुद फिज़िकली और मेंटली स्ट्रांग रहूँगी तभी तो फैमिली की केयर कर पाऊँगी। कभी किसी को इंटेंशनली हर्ट ना करें, बट खुद के लिए कुछ स्पेशल करते वक्त अगर किसी की फीलिंग्स हर्ट हो जाती हैं then it's not your problem. खुद को खुश रखने के लिए मुझे कब क्या करना है ये मुझे पता है।
ਪਾਪਾ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਆਰਮੀ ਚ ਕਦੀ ਸੀਗੇ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਪਾਪਾ ਇਦਾਂ ਬੋਲ ਰਹੇ ਇਹ, ਕਹਿੰਦੇ ਇਦਾਂ ਇਸ ਨਾਮ ਦਾ ਬੰਦਾ ਕਦੀ ਆਰਮੀ ਚ ਸੀਗਾ ਹੀ ਨਹੀਂ।
मुझे कब क्या पहनना है, मुझे कब क्या खाना है, कैसे हंसना है, कैसे बोलना है, ये कोई और मुझे क्यों बताएगा कि कौन सी उम्र में मुझे क्या नहीं करना है। I dance when I want to dance, I sing when I want to sing, because I am here to live, not just for passing my time.
कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना।
We are women, so हमारे लिए बहुत से रूल बनाए गए हैं। वो चीज़ें भी करनी पड़ती हैं जो हमारे दिल को तकलीफ़ देती हैं। याद रखें, जिसे करने से तकलीफ़ हो, never do that, it can kill you. दूसरों को खुश रखने के लिए खुद को हर्ट करते जाएंगे तो उनकी एक्सपेक्टेशंस बढ़ती ही जाएंगी। Say no to the things which you don't want to do. हो सकता है फर्स्ट और सेकंड टाइम उन्हें बुरा लगे, बट आपकी इंडिविजुअलिटी क्या है ये वो जान जाएंगे और आप बार बार उनको और ख़ुद को हर्ट करने से बच जाएंगे। कितने ऐसे अंधविश्वास हैं हमारी सोसाइटी में जो बहुत मान्यता रखते हैं, लेकिन बिना लॉजिक की चीज़ों में मैं विश्वास नहीं रखती और इन्हें मानने से मैंने रिस्पेक्टफुली नो कह दिया था, एंड नो मीन्स नो होता है। और दूसरों को खुश रखने के लिए जिन भी चीज़ों में मैं बिलीव करूँगी वो मुझे अपने बच्चों यानी अगली पीढ़ी में भी पास ऑन करनी पड़ेंगी, and for me it's not possible. और ये सब चीज़ें आप अपनी life के लिए तभी करेंगे जब आप अपनी life से प्यार करेंगे। उसके लिए अपने साथ अकेले में कुछ समय ज़रूर बिताएं। Do meditation and feel every blood vessel of your body. Just feel what is going inside. अपने आप को उस सोर्स के साथ कनेक्ट करना जिसका हम एक छोटा सा पार्टिकल हैं, एक अंश, पर अपने आप में संपूर्ण। With the practice of few days you will realise the value of your life. और उसके बाद जब लोग आपको criticize करेंगे, let down करेंगे, तो आप मासूमियत के साथ नहीं, फुल एनर्जी में कहेंगे, so what, I will do it for myself. So last but not the least, अपनी life को खुद कंट्रोल करें। Never give people the right to hurt you. किसी भी बात के लिए बिना मांगे सफाई देने से खुद की इंपॉर्टेंस कम होती है। Never explain yourself too much. See you in the next video. Till then, bye, take care and stay healthy.